हेलो एवरिगन वेल्कम कि मैं चैनल आज मैं ऐसा ड्रिस बनाने जा रही हूँ जो आपने मादरी दिक्षित ची को हम आपके हैकोन नुईवे पहने हुए देखा था ये देखिए बनने के बाद ही ऐसा लुगाएगा आप लोटिस करेंगे कि ये थोड़ा डिफरेंट है वो इसलिए क्योंकि मेरे पास स्कर्ट और दुपट्टा और डिटी मेरा बनाया हुआ है तो मैं इसको ही यूज़ कर रही हूँ अगर आपको इस स्कर्ट की वीडियो चाहिए तो प्लीज कमेंट करके बताएं मैं अपलोट कर दूँगी अगर बताएं मैं अपलोट कर दूँगी मैंने यहां पे 1.5 मीटर के कपड़े को फोरफोल्ड कर लिया है फोरफोल्ड इसली किया है क्योंकि मेरे कपड़े में कोई डिजाइन नहीं है यह बिल्कुल प्लेन है इसलिए मैंने आगे और पीछे दोनों पन्लों को एक साथ रखके कट कर लोंगी अगर आपके कुर्ते में कोई डिजाइन है तो आप फ्रंट और बैक को दो-दो लेयर्स में अलग-अलग करके काट सकते हैं अब यहां पर मैं अपनी बेटी का एक टॉप ले रहे हुँ जो उसको परफेक्टली फिट होता है और उसका ही मेजर्मेंट में लेलोगी नाप लेती समय इस बात का ध्यान रखें कि परफेक्ट नाप पे कटिंग नहीं करनी है हमको एक डेल इंच का मार्जिन लेना है उस पर हमको कटिंग करनी है यह देखिए मैं गले की कटिंग करें हुँ जिस पर दो निशान लगाया हुआ है आगे में मैं वी शेप दूंगी पीछे में राउंड यह देखिए एक पल्ला मैंने निकाल लिया जो कि मैं पीछे फले में यूज़ करूंगी और यह आगे के लिए है और इसमें हाफ इंच मैं यहां स्लेव्स के लिए गहरा करके कट कर लोगी अब यह पीछे कपला इसमें हम राउंड शेक देंगे अब बचे हुए कपड़े पर स्लेव्स की कटिंग कर लेंगे उसके लिए मैंने कपड़े को फोरफोड कर लिया अब यहां से आर्म होन की गुलाई देने के लिए टू एन हाफ एक निशान लगा लेंगे और नीचे की तरब से एक इंच पी निशान लगा लेंगे अब इसको गुलाई में निशान को मिला लेंगे अब इस तरीके से एक और निशान बना लेंगे स्लेव्स की लंबाई जवडाई आप अपने हिसाब से रख सकते हैं अब हम इस निशान को भी कट कर लेंगे कटने के बाद दोनों स्लेव्स मिलाने पर इस तरीके का इतना डिफरेंस दिखना चाहिए जो कि ये आगे के पल्ले में यूज होगा गला बनाने के लिए मैं बक्रम यूज नहीं कर रही हूँ तो मैं इस तरीके से कपड़े पर कटिंग कर रही हूँ कर दो कर रही हूँ कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल